वार्णसी में काशी हिंदू विश्विध्याले में सुरक्षा करन्यों की बीच गाली करोच मार्पीट की घटनाय आम हो गई है यहां के बाउंसर द्वारा मरीज जैसा की आपको अवकत है काशी इंदू विश्विध्याले में एक दिमारदा के साथ मार्पिट करने के करब में पत्रकारों के साथ भी मार्बीत की गए थी उस घटना में समलुक दोशी अभी तक गिरफ से बाहर चल रहा है और उनके खिलाफ कोई भी कारवाई नहीं की गए इसके फल्सग्रूप सुंदरला चिकिस्याले में चात्रों शिक्षकों सरूप गाडरी बांसरों और जूनियर रेजिडन्ट का वरीचों के साथ विभार ठीक नहीं है पता हमारी मांग यह है कि इस घटना में अभी तक क्या क्या ऐसी घटनाए घटित ना हो इसके संदर्प में हमारी कुछ मांग यह निम्नवत है उक्त बाते सार्वजिन्ट की जाए एवं आगे से इन बातों कार्थ्यान रखा जाए उक्त घटना में शामरी बांसरों के खिलाप क्या कारवाई हो? सारजन की जाए वर्टमाल चिकेसा अधिक्षक के कारेकाल में हुए समस्तर कारेों की जांच कराई जाए क्योंकि इसमें शुरू से ही करोडों के घुटाले का अनुमान और चर्चाई होती रही है हेल्थ कार्च से दिखाने के लिए आए चात्रों का जो निर्धारिक समय है उसको बढ़ा कर पूरा दिन का किया जाए चात्रों और चिक्षकों के बीच बहतर समन्वे के लिए उचित कारेवाही की जाए पाच्वा वाडों से एमेर्जेंसी से दलालों को पूर्ण डूप से बाहर कर दिया जाए बलेड टेस्ट और अन्य टेस्ट जो वी एचियू में हो सकते हैं फिल भी उसे बाहर देजने वाले रेजिदेंटों के खिलाफ सक्त सक्त करवाई हो चात्र स्वास्त केंद्र में विशेशग्य डाक्टरों के संख्या बढ़ाई जाए महिला फिजीशन की विवस्था की जाए जिससे की चात्राओं को कुछ सुविदा हो पार्टिंग की समचित विवस्था की जाए आस्पताल के अंदर एम्बुलस छोड़कर किसी पी वाहन को खड़े होने की इजासत नहों मेरा नाम इस्टुदेव पांडे मैं चातने ताक आशें दोग शिवित्या ने आज हमारी मुख्य मांगे थी कुछ जिसको ले करके हम लोग नए जो हमारे चिकिस्टा ने देशका है हम लोग उनसे मिले जिसमें हमारी प्रमुक मांग ये थी कि पिछले दिनों हम लोगों ने देखा था कि यहां पत्रकारों के साथ बांसरों ने मार पिट गाली गलोज और चिना जप्ति कोसिस की थी किया भी था तो उसको ले करके अभी तक क्या कारवाई हुई इसकी कोई स मामले में कारवाई हो रही है इहां के त्म जूत अब भे म्लाकश और इन्हों ने भरोसा दिया है जो भी संपर्वाई होगी होगी इसके साथ हम लोग की कुछ और मांग developers मैं भी ती जो छात्रों से जड़िवी थी जिसमें हमने इन से मांग होग की हिसु है कि एक घंटा इनों ने क्यों लेकि समय निर्धारत कि या एक घंटा 기 दिखाया जाएगा तो उसमें हमने का कि छात्रों को पूरे दिन दिखाने का मौका मिलना चैंई विशुक। 직접 जैले में यहां के चिक्शियले में सारे च्छात्रों का स्वास्त और सब निर्वर करता है तो हमने इंसे मांग की है कि जल से जल वहां पर कम सकम तीन या चार जो पिजीशियन की निफती हो और एक महिला डाक्टर की निफती हो जिससे कि यमारी जो छात्राइं उनको हम देखते हैं कि कई बार छात्राइं संकोच वस अपनी बाते बता नहीं पाती है तो अगर एक महिला चिकिस्षक होगी तो छात्राइं भी खुलके अपनी बात रख पाएंगी और उनका टीटमेंट अच्छे से हो पाएगा तीसरी बात जो आये दिन यहां पर छात्रों के सा प्रद्यम से बलड सेम्पल बाहर जाता है फिर कई न कई छात्राइं और इसका विरोज करते हैं जगड़ा होता और बाद में छात्रों पत्रकार-दोसी हो जाते इस मामले का भी हमने सग्ञान कराया इनको और इन्हों ने हमें वरोचा दिया है कि इस मामले को देखेंगे और जैसे भी विश्व की द्याले का है और यहां का जो चिकिस्टाल है सरसुंदरलाल इसमें जैसे भी अच्छा से अच्छा हो सकता हो सारा कार करने का यह प्रत्न करें